हमारा संघ का जो नौवां नियम है वो संघ घातक की वापसी संघ में कभी नहीं। जैसे सारे संघाधिशेष होते हैं वैसे ही ये भी संघाधिशेष है, संघ का आदेश है। संघ घातक की वापसी संघ में कभी नहीं। जिसने संघात किया है, संघात प्रूव हो गया उसका, संघ ने तय कर दिया कि संघ का घात है और उसको ये कह दिया कि अब आपकी वापसी कभी नहीं होगी, तो फिर वापसी कभी होगी नहीं। वो पत्थर की लकीर है, चाहे वो व्यक्ति मरे या जिंदा रहे। संघ घातक का मतलब है संघ से, समूह से, गण से, लोगों से, लोकों से घात करना। घात का मतलब होता है प्रहार करना, चोट करना। वो जो चोट होती है वो थोड़े बहुत नुकसान से लेके और हत्या तक हो सकती है, कोई भी चोट हो सकती है। तो यहाँ जो घात होता है वो घात प्रहार को बोलते हैं, प्रहार को बोलते हैं, और वो कोई भी प्रहार हो सकता है। संघों के अंदर घात होते रहते हैं। जब लोग जुड़ेंगे अपने किसी मकसद से, अपने किसी उद्देश्य से, और अपना इकट्ठा होकर अपना वेलफेयर करेंगे, अपना सुख प्राप्त करेंगे, अपना विकास करेंगे, अपनी सुरक्षा करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि जब उनकी सुरक्षा के लिए वो काम करते हैं तो ये तय है कि वो कहीं से असुरक्षित हैं। कुछ लोग या कुछ चीज़ ऐसी है जो उनको असुरक्षा का भाव देती है, इसीलिए वो इकट्ठे होते हैं ताकि सुरक्षित हो। जैसे जंगल के अंदर जो हिरणों का झुंड है, जब वो इकट्ठा होता है तो अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है, क्योंकि सुरक्षा के घेरे में होता है और घेरे के बाहर असुरक्षा होती है, यानी कोई भी जानवर मार के खा सकता है अकेले किसी हिरण को। तो वैसे ठीक जितने भी संघ होते हैं वो अपने आप को सुरक्षित करते हैं और उन पे घात चलता रहता है। घात होना एक प्राकृतिक, नैसर्गिक, नेचुरल वे है, इसको मना नहीं किया जा सकता। ये प्रकृति का नियम है कि प्रकृति के अंदर पानी भी होता है और आग भी होती है, जन्म भी होता है और मृत्यु भी होती है, बुराई भी होती है और अच्छाई भी होती है, साथ साथ चलते हैं सारे। इसलिए इससे बचा नहीं जा सकता, इसको अवॉइड नहीं किया जा सकता, इसको सामना ही करना पड़ेगा। और सामना करने का मन बना लेना चाहिए कि ये चीज़ें आएंगी तो इसको कैसे सामना करेंगे। और ये घात कहीं से भी हो सकता है। अधिकतर घात जो होते हैं संघ के अंदर से होते हैं, क्योंकि जो बाह्य घात होता है, बाहरी घात होता है, वो घात तो बहुत जल्दी समझ में आ जाता है, पर जो भीतरी घात होता है, अंदर का घात होता है, उसको समझने में कई बार बहुत देर भी हो जाती है, उसका पता नहीं चलता। इसलिए संघों को अपने आप चेक करते रहना चाहिए कि घात कहाँ से आ रहा है और कौन सा घात है और कैसा घात है।
घात जब होता है जब कोई भी संघ में रहने वाला व्यक्ति संघ के आदेश को नहीं मानता। सिर्फ एक कारण है घात होने का कि संघादिशेष को नहीं मानना संघघात है। अब वो संघादिशेष कौन से संघ के आदेश को नहीं मानता, ये संघ तय करता है। ये बाद में आरोप प्रत्यारोप होते हैं, इसके लिए प्राधिकरण प्राधिकरण बैठता है, उसके नियम अलग हैं। पर हर केस के अंदर संघादिशेष नहीं माना, संघ का आदेश नहीं माना, तब भी घात बनेगा। अगर कोई व्यक्ति, कोई संघी अगर संघ के आदेश को मानता रहता है और जो संघ के आदेश उन पर चलता रहता है तो कभी वो घाती नहीं हो सकता। इसलिए जितने भी संघात हुए हैं, समण संघ पुराने से लेके और जो आज के समय समण संघ है और इसके बीच में जो भिक्खु संघ है या इसके बीच में जो उनतीस लाख संगठनों का जमवाड़ा है या जो संविधान के साथ में है या जो आज का है, वो सारी सीरीज लगभग एक सी है। सबसे पहले घात की जो कहानी मिलती है वो मिलती है देवदत्त बुद्ध के नाम, देवदत्त के नहीं बुद्ध के नाम, यानी सिद्धार्थ गौतम के नाम। क्योंकि सबसे पहला जो घात हमें मिलता है वो सिद्धार्थ गौतम के नाम मिलता है, जब तक वो बुद्ध नहीं बने थे। बुद्ध होने के बाद तो कोई घात नहीं है, पर जब बुद्ध नहीं बने थे उससे पहले एक घात उन्होंने किया और उन्होंने संघादिशेष को नहीं माना, संघ के आदेश को नहीं माना। उस पर संघ पर चोट हुई, संघ पे प्रहार हुआ, संघ को नुकसान हुआ, तो संघ ने उनको दंड दिया, क्योंकि संघात है, अगर प्रूव होगा तो दंड मिलेगा। और उस संघघात के आरोप में उनको तीन सजाएं मिली। उन तीन सजाओं में से एक सजा उन्होंने चुनी जिससे कि उनको संघ से बाहर हमेशा के लिए निकाल दिया गया। हालांकि बाद में संघ ने अपना निर्णय बदला और ये माना कि जो बुद्ध ने कहा था वो ठीक है, और संघ ने अपना आदेश वापस भी लिया, ऐसा बताया जाता है। दूसरा आप देखेंगे कि जब भिक्खु संघ बना, बुद्ध ने भिक्खु संघ बनाया, तो उसमें संघ के आदेश पारित हुए एक एक करके, एक एक करके। 45 साल के अंदर 227 संघ के आदेश बने भिक्खुओं के लिए जिनका पालन उन्हें करना है, और 311 आदेश बने भिक्खुणियों के लिए जिनको उन्हें पालन करना है। और साथ ही साथ जो नियम वो पालन नहीं करते हैं या कम पालन करते हैं या लापरवाही करते हैं, तो उन नियमों के अगेंस्ट में उनके दंड का भी नियम बना। उस दंड की पूरी जो दंड संहिता है, आईपीसी है, वो भी बनी। उसमें छोटे दंड के लिए छोटी सज़ा और बड़े दंड के लिए, बड़े घात के लिए बड़ी सज़ा वो मुकर्रर हुई। और सबसे बड़ी जो सज़ा हुई उसमें संघ निकाला की थी। संघ निकाला आखिरी था जिसको फिर दोबारा वापस संघ में नहीं लिया जा सकता था। तो वहाँ से ये नियम और भी ज़्यादा मजबूत होता है।
ये जो नियम है, इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, मिलते हैं कि कब कब किस किस ने संघ के आदेशों का उल्लंघन किया, कौन-कौन से उसमें घात हुआ, कौन-कौन से उसमें दंड हुआ, और ये विनय पीटक में सारा दर्ज है। कोई भी व्यक्ति विनय पीटक मंगाकर हिंदी में है पढ़ सकता है। पर जो सबसे प्रमुख संघात का जिक्र आता है वो आता है देवदत्त के खुद के भाई, बुद्ध के खुद के भाई देवदत्त के बारे में, सिद्धार्थ गौतम के खुद के भाई देवदत्त के बारे में। देवदत्त को धम्म सिखाया बुद्ध ने। इद्दीबल के वो मालिक थे। इद्दीबल मतलब जो किसी को हम मोटिवेट करते हैं, किसी के सेंसेस या किसी के मन में हम अपनी बात डालते हैं और मन की बात, उसके मन को हम अपनी बात से कन्विंस कर लेते हैं, यानी कन्विंसिंग पावर उसकी सबसे ज़्यादा थी। बुद्ध से तो ज़्यादा नहीं थी, पर बुद्ध के इक्वलेंट लगभग थी। वो किसी को भी अपनी बातों से अपने वश में कर लेता था, उसे तर्क वितर्क में जीत जाता था। ये उसके पास में अच्छे कमाल की विद्या थी। उसने बचपन में जैसे ताऊ चाचा के बच्चों में झगड़ा होता है, फूफा फूफी में या बुआ में झगड़ा होता है उनके बच्चों में, वैसा ही झगड़ा उसमें बताते हैं कि उसमें झगड़ा रहा होगा, वो गांठ उसके मन में रही होगी। भिक्खु संघ जब बना तो भिक्खु संघ का वो मालिक बनना चाहता था, संघ का मालिक बनना चाहता था, भिक्खु संघ का मालिक। ये उसकी इच्छा थी जो जागृत हुई, क्योंकि वो पूरी तरह से अरहत नहीं हो पाया। उस इच्छा को पूरा करने के लिए उसको लगता था कि भिक्खु संघ का जो मालिक है वो सिद्धार्थ गौतम यानी बुद्ध हैं। इसलिए बुद्ध को हटाने के लिए और बुद्ध को ख़त्म करने के लिए तीन बार प्रयास किया। एक बार उसने जो धनुर्धारी थे उनको मोटिवेट किया कि वो अपने तीर से बुद्ध को मारें, पर वो लोग सोतापन्न हो गए और बुद्ध की शिक्षा से सोतापन्न होकर चले गए। एक बार उसने ऊपर से गज्जकूट जो गिज्जकूट जो पर्वत था, पर्वत था, गिद्धकूट भी बोलते हैं उसको, वहाँ से पत्थर को लुढ़काया, पर बुद्ध बच के सिर्फ पैर में चोट लगी। और एक उसने जो मगध का राजा अजातशत्रु था, उसकी जो हत्तीशाला के अंदर जो हाथी थे उसमें जो हत्ती मेंढ था यानी कि महावत, उसको वश में कर लिया अपनी बातों से और उस हाथी को नशीली दवाएं, नशीली चीज़ खिलाकर बुद्ध के और भिक्खु संघ के रास्ते में छोड़ दिया। पर बुद्ध के प्रभाव से उनकी जो vipassana की ताकत थी उसको देख के उसके व्यवहार से वो शांत हो गया और बैठ गया। ये तीनों जो उसके प्रहार थे संघात के, संघ के घात के और बुद्ध के ऊपर घात के, ये बेकार हो गए। पर उसने पीछा नहीं छोड़ा। फिर उसने क्या किया, जो चालें हमेशा चलती हैं और वो आजकल भी चलती हैं कि लोगों को जब तोड़ना हो तो उनके खान पान रहन सहन पे तोड़ना चाहिए। और किसी संघ को जब फूट डाली जाती है तो ज़्यादा अपने आप को अच्छा बताकर पेश किया जाता है कि मैं जो बता रहा हूँ वो ज़्यादा अच्छा है और जो नियम बता रहे हैं ये ज़्यादा अच्छे हैं, जो प्रस्ताव बता रहे हैं ये ज़्यादा अच्छे हैं, तो ज़्यादा समर्थन मांगता है। तो ज़्यादा समर्थन होता है तो ज़्यादा लोगों के वेलफेयर की या उनको कोई सुविधाएं देता है जिससे कि लोग उसकी तरफ हो जाएं। ये आज भी चलता है। जैसे जो एमपी हैं, जो एमएलए हैं, उनके भत्ते हर सरकार बढ़ाती है, उनके भत्ते कभी कम नहीं होते क्योंकि वो उनको नाराज़ नहीं करना चाहते। उनकी सुख सुविधाएं हमेशा बढ़ाती हैं, उनके लिए सारे रास्ते, सारे फंड, सारे खजाने देश के खुले रहते हैं। उनको नाराज़ नहीं करना चाहते क्योंकि वो प्रमुख हैं। उनको तोड़ने के लिए मीठी मीठी बातें करते हैं, उनकी काम भी कर देते हैं, चाहे वो नियम में आते हों या ना आते हों। ये सारे संगठनों में सारी जगह ये प्रैक्टिस चलती है कि लोगों को अपनी तरफ करने के लिए उनको देना होता है। चुनावों में तो खुल के चलता है, लोगों के बहुमत लेने के लिए लोग उनको पैसा देते हैं, गिफ्ट देते हैं, बहुत सारी बातें चलती रहती हैं। ये पुरानी प्रैक्टिस है। तो पुराने समय में और अभी भी लोगों को उनके रहन सहन, खान पीन, ओढ़ने बिछाने पर तोड़ा जाता है, या तो उससे ज़्यादा अच्छा देके या उसमें कमी बता कर के ये कमी है। वैसे ही देवदत्त ने किया। देवदत्त ने बुद्ध के सामने पांच प्रस्ताव रखे संघ को तोड़ने के लिए। उसमें कहा कि भिक्खु हमेशा जंगल में रहेंगे, वो जो जाते हैं बिहारों में रहते हैं या जहाँ कहीं वो विश्राम करते हैं, कई बार कुटियों में, वहाँ नहीं रहेंगे। उसने कहा कि हमेशा पेड़ के नीचे सोएंगे, यानी कुटिया में नहीं सोएंगे। दो बातें उसने रहन सहन के लिए की। दो बातें उसने कहा कि भिक्खु हमेशा जो खाना खाएंगे वो खाना मांस वगैरह है वो नहीं खाएंगे, जो मांस का खाना खाते हैं। दूसरा उसने कहा कि जो खाना वो मांग के खाते हैं, पूरी ज़िंदगी मांग के खाएंगे, अगर कोई निमंत्रण देता है और निमंत्रण पे भिक्खु संघ को बुलाता है तो उस खाने को नहीं खाएंगे। दो बातें खाने के लिए कही। और एक बात उसने कपड़े के लिए कही कि जो चीवर पहनते हैं भिक्खु वो हमेशा 500 कुलिक, यानी कि जो छितड़ों का, चितड़ों का और जो कूड़े पे पड़े हुए कपड़े हैं उनको बीन कर टुकड़ों का जो चीवर बनता है, जो बुद्ध पहना करते थे, 500 कुलिक बोलते थे, वही चीवर सारे बुद्ध पहनेंगे। जो चीवर दान में आते हैं वो चीवर नहीं पहनेंगे। तो दो बातें खाने से संबंधित थी, दो बातें रहने से संबंधित थी भिक्षुओं के, और एक बात पहनने से संबंधित थी। जब ये प्रस्ताव आया भिक्षु संघ के अंदर तो बुद्ध ने अपनी बात रखी। बुद्ध ने कोई आदेश नहीं दिया। बुद्ध ने कहा कि चार बातें मैं भिक्षुओं पर छोड़ता हूँ, भिक्षुओं की इच्छा है वो कर सकते हैं, वो नहीं करें। चार बातें जो थीं वो ये थीं कि भिक्षु चाहें तो पूरी ज़िंदगी पेड़ के नीचे रह, रह सकते हैं, भिक्षु चाहें तो पूरी ज़िंदगी जो खाना है, पिंडदान है, जो मांग के खाते हैं, उस पर रह सकते हैं। भिक्खु चाहें तो पूरी ज़िंदगी जंगल में रह सकते हैं, पेड़ के नीचे सो सकते हैं। और भिक्खु चाहें तो जो पाँच सौ के लिए कूलर, जो चीवर है, कपड़ा है, उसको पहन सकते हैं। पर यह अनिवार्य नहीं है। उन्होंने अपने प्रस्ताव के जवाब में साफ कहा कि इसको अनिवार्य नहीं किया जा सकता, ये ऐच्छिक है, करना चाहें तो करें। पर पांचवा नियम नहीं माना उन्होंने, जो ये कहा था कि भिक्खु संघ को जो खाने में मांस मिलता है या मछली मिलती है उसको भिक्खु संघ ना खाएं। इसके लिए उन्होंने साफ मना कर दिया कि ये मैं नहीं चाहता, क्योंकि भिक्खु को जो मिलता है वो भोजन होता है, वो उसको खाए या ना खाए उसकी मर्जी है, पर देने वाले को हम मना नहीं कर सकते क्योंकि वो क्या दे रहा है। ये भोजन वाला जो था उन्होंने बिल्कुल स्ट्रिक्टली मना कर दिया। इस पर जो नए भिक्खु आए थे, सामने आए थे 500 वज्जी लोगों के यहाँ से, उनको उसने इस तरह से मोटिवेट किया कि देखो मैं कितने कठोर नियम बता रहा हूँ और ये जो सिद्धार्थ गौतम यानी बुद्ध है ये कठोर नियम नहीं चाहता, ये आसान नियम चाहता है, पर साधना के लिए, vipassana के लिए एक भिक्खु का बहुत कठोर होना यानी अति में जाना बहुत आवश्यक है। जितना ज़्यादा कठोर होगा उतना ज़्यादा अच्छा होगा। ये ठीक ऐसे है जैसे उनतीस लाख संगठन, जितने ज़्यादा संगठन होंगे उतना ज़्यादा कल्याण होगा, अति। तो वो 500 जो नए आए थे सामने वो चले गए साथ में और भिक्खु संघ को तोड़ा गया, भिक्खु संघ चला गया। बाद में दो भिक्खु गए, उन्होंने वहाँ उनको समझाया, 500 लोगों को समझाकर वो आगे ले आए, देवदत्त अकेला रह गया। पर बुद्ध ने देवदत्त को संघ में वापसी के लिए कोई प्रस्ताव नहीं लेके आए और ना ही किसी ने प्रस्ताव किया, क्योंकि भिक्खु संघ में संघ घातक की वापसी नहीं है, चाहे वो कोई भी है, चाहे वो बुद्ध का भाई क्यों ना हो, संघ घातक की वापसी नहीं है। लोग कहते हैं कि बुद्ध करुणा के सागर हैं, तो करुणा करनी चाहिए थी, फिर काहे के सागर हो? अगर एक पापी के पाप पर आपने करुणा नहीं की, उसको संघ में वापस नहीं लिया, तो काहे के बुद्ध? दुनिया कहती है करुणा के सागर हैं, पर दुनिया ये नहीं जानती कि बुद्ध संघ आदि शेष के भी सागर हैं, यानी संघ आदि शेष करुणा से भी बड़ा है। संघ आदि शेष के आगे बुद्ध की करुणा भी छोटी है, क्योंकि संघ रहेगा तो करुणा रहेगी, तो करुणा का पात्र होना चाहिए। ये बात तय होती है कि अगर कोई व्यक्ति करुणा का पात्र नहीं है तो फिर करुणा नहीं कर सकते उस पर। जो संघादिशेष का, संघात का पात्र है उसको संघादिशेष में संघात का दंड देना ही होगा। अगर आपने संघात किए व्यक्ति को, अपराध किए व्यक्ति को, जुर्म किए व्यक्ति को करुणा दे दी और छोड़ दिया, माफी दे दी, तो फिर आप संघ को नहीं बचा सकते। फिर तो हर व्यक्ति आज़ाद है, सबको पता है, इधर संघ का आदेश तोड़ो उधर करुणा मिल जाएगी, इधर संघ का आदेश करो, कुछ भी करो जो करना है, उधर माफ़ी मिल जाएगी, फिर संघ में आ जाएंगे। तो संघ नहीं रहेगा, फिर, फिर तो ख़त्म हो जाएगा सारा सिस्टम।
और समूह जो होते हैं, जो संघ होते हैं, जो लोग होते हैं, जो गण परिषद होती है, वो नियम पर आधारित होती है। इसलिए नियम का बचाना ज़्यादा ज़रूरी है बनस्पत आपकी अपनी जो व्यक्तिगत गुण है या व्यक्तिगत इच्छा है उनको बचाने के। बुद्ध की करुणा व्यक्तिगत है, वो सांघिक नहीं है। बुद्ध जिसको करुणा देना चाहे दे सकते हैं, वो व्यक्ति से निकलती है, संघ से नहीं, नहीं आती। संघ की करुणा नहीं बोलते हम कभी भी, हम कभी भी ये नहीं कहते संघ की करुणा हो, संघ की जय हो, ऐसा नहीं बोलते। हम बोलते हैं बुद्ध की करुणा हो और बुद्ध की जय हो, यानी बुद्ध की करुणा बुद्ध के अधिकार में है, पर संघ का आदेश या संघ घात में वापसी ये बुद्ध के अधिकार में नहीं है, ये संघ के अधिकार में है। इसलिए संघादिशेष सबसे बड़ा होता है, बुद्ध की करुणा से बड़ा होता है, बुद्ध से बड़ा होता है, क्योंकि संघ का आदेश होता है। और संघ घात में कभी भी माफ़ी उस समय नहीं दी गई, ऐसा कोई उदाहरण नहीं है। आज भी जो संघ चलते हैं भारत में या दुनिया में चलते हैं, अगर कोई संघ को घात करता है तो उसको माफ़ी नहीं देते, कोई नहीं देता, चाहे वो सिखों का संघ हो, चाहे वो जाटों का संघ हो, चाहे वो गांव का संघ हो या कहीं भी हो, संघ घात को सज़ा देते देते हैं संघातक को, ये मिलती मिलती है। उसके बाद में हम नीचे आते हैं और नीचे आके हम देखते हैं कि जो संघ के घात ashok ashok के समय हुए, सम्राट ashok के समय हुए, कल कटके सर ने बताया था कि कैसे सम्राट ashok ने जो भिक्खु संघ के नियम मानते थे उनसे मिलकर, और ऐसे जो भिक्खु जो रोटी राम हो गए, रोटी खाते थे और रो-, रोटी के लिए सारा काम करते थे, लोगों से पैसा भी लेते थे, रजत भी लेते थे, जिनको धम्म नहीं आता था, संघ नहीं आता था, उनके सबके चीवर उतरवा कर उनको सफ़ेद कपड़े पहनाए, और वो संघ के आदेश से हुआ। ये सम्राट ashok के आदेश से नहीं हुआ, क्योंकि भिक्खुओं के चीवर भिक्खु संघ ने ही उतारे। सम्राट ashok ने तो सिर्फ उनको मदद की थी अपनी सेना द्वारा और अपना जो संसाधन राज्य का होता है उसके द्वारा। सम्राट ashok के शासन से नहीं उतरे, भिक्खु थे, उस भिक्खु का नाम भी है। उसके बाद जब हम नीचे आते हैं और तो हम देखते हैं कि बाबा साहब ने जो संविधान बनाया, भारत गणराज्य संघ का संविधान, उसके अंदर जितने नियम हैं वो सारे संघादिशेष हैं। वो संघ ने मिलकर बनाए। संघ दो साल तक बैठा रहा पार्लियामेंट में, उसकी कमेटी बनी, वहाँ पर वो पास हुए, उन पर बहस हुई और पूरे देश के लिए वो अनुमोदित होकर संघ के आदेश बने। भारत गणराज्य संघ के आदेश, जिनको आप संविधान बोलते हैं या कानून बोलते हैं या जितने भी नियम बोलते हैं। पर अगर उन कानूनों की, उन संघ के आदेशों की अगर कोई अवहेलना करता है और नहीं मानता है तो संघात में आता है। उस संघात को अंग्रेजी में कहते हैं इसने क्राइम किया है, इसने नियम को नहीं माना तो ये इसका अपराध है। हिंदी में अपराध बोलते हैं, कहते हैं कि ये इसने क्राइम किया है, ये जुर्म किया है, उर्दू में जुर्म बोलते हैं। पर है वो संघादिशेष का संघघाती, यानी भारत गणराज्य संघ से संघघात किया है।
और संघघात किया है तो दंड मिलेगा, तो दंड है। छोटा संघात है तो छोटे दंड है, बड़े हैं तो बड़े हैं। पर भारत गणराज्य संघ से अगर देशद्रोह का आरोप लगता है और वो सिद्ध होता है या स्पाई का, तो हत्या भी है, यानी मौत भी है। या कोई हत्या करता है रेयरेस्ट, जो रेस्ट केस के अंदर, तो उसमें फांसी की सज़ा भी देते हैं। अभी तो यहाँ, क्योंकि भिक्खु संघ में तो मृत्युदंड नहीं था, वहाँ panchseela का सिद्धांत था कि हत्या नहीं करनी है, तो हत्या नहीं करते थे वो। पर राजा के यहाँ, पूरा देश के यहाँ, सिस्टम के यहाँ, जो ये भारत गणराज्य संघ है, इसमें तो सभी लोग आते हैं, ये भिक्खुओं का संघ तो है नहीं, तो यहाँ हत्या की सज़ा है। और देशों में भी है, और देशों में तो बड़ी क्रूर सज़ा है, ताकि लोग उनके जो नियम बने हैं, जो संघ के नियम बने हैं, संघादिशेष हैं, उनकी हत्या के बारे में सोचें भी ना। तो भारत गणराज्य संघ का संविधान चलता है, संविधान को लोग संविधान से घात करते हैं, खुद संविधान में रह के संविधान का घात करते हैं, कुछ संविधान की शपथ लेके भी घात करते हैं, सज़ा सबकी है। पर अगर संघाती ज़्यादा संख्या में हो जाएं तो फिर सज़ा नहीं हो सकती, क्योंकि अगर बहुमत संघातियों का ही हो जाए फिर किसी भी हालत में सज़ा नहीं हो सकती। फिर तो जो काम उनके हिसाब से नहीं करेगा तो उसको सज़ा होगी। ये पहले भी मैंने आपको कई बार बताया है कि ना बही ना खाता ना बही, जो संघ कह दे वो सही, क्योंकि संघ आदि शेष हैं, ये संघ बनाता है तो संघ जो नियम बनाएगा वही चलेगा। अगर बहुत सारे संघ के अंदर बहुत सारे लोग संघातियों के फेवर, फेवर में आ गए तो फिर संघातियों पर कोई सज़ा नहीं होगी, क्योंकि संघ का आदेश हो गया। इसलिए ये ध्यान रखना कि संघ में जब भी, जब भी संघ के नियम या 10 गोल्डन नियम को तोड़ने आए तो समझ लेना कि यहाँ संघाती आने शुरू हो गए। इसलिए 10 गोल्डन नियम से नहीं हिलना, चाहे कुछ हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, 10 गोल्डन नियम पे से कोई समझौता नहीं है। ये बात बिल्कुल स्पष्ट है। उसके बाद और नीचे आइए, और नीचे आइए, संविधान के बाद में हमारे 70 साल, जिसमें 70 साल में इतने सारे संगठन बन गए। भिक्खुओं का जो संगठन है बड़ा मज़ेदार संगठन है। भिक्खु रोज़ कहानियाँ सुनाते हैं। आप कहीं भी जाओ उनसे कहो कि भिक्खु देवदत्त की और बुद्ध की कहानी सुनाओ, बड़े जोर शोर से वो खूब चटकारी ले लेके कहानी सुनाएंगे। देवदत्त ने भिक्खु संघ को तोड़ा, 5 नियम बनाए, फिर ऐसे सड़सड़ के मरा, उसका हृदय फट गया, मिलना चाहता था, बुद्ध नहीं मिला, खूब सारे लोग करेंगे बाद में साधु साधु साधु, भंते भी खुश, सारे लोग खुश। अरे भाई साधु का मतलब है ऐसा दोबारा हो या अच्छा हुआ, ऐसा दोबारा हो अच्छा हुआ, तो क्या आपको दोबारा भी देवदत्त चाहिए क्या? उसको कहना चाहिए निंदनीय है, निंदनीय है, निंदनीय है, निंदा के योग्य है, निंदा, निं, निंदा के लिए है, ऐसा बोलना चाहिए। पर वहाँ भी साधु साधु बोल जाते हैं, खराब बात पे भी साधु बोलते हैं, अच्छी पे बोलते हैं कि उन्हें पता ही नहीं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। और जो भिक्खु ये कहानी सुना रहा है कि भिक्खु संघ तोड़ दिया देवदत्त ने, वो खुद भिक्खु संघ तोड़ के बैठा हुआ है और वहाँ साधु साधु करें लोग। तो कोई नहीं पूछता कि भंते जब बुद्ध ने इजाज़त नहीं दी संघ तोड़ने की और संघ तोड़ने पे दंड दिया, तुम इतने सारे भिक्खु अलग-अलग संघ बना के कौन सा संघ चलाते हो, तुम कौन सा बुद्ध का आदेश मानते हो?
तुम भी तो सारे देवदत्त हो। तुम अपने आप को भिक्खु कहते हो, पर असल में तो तुम देवदत्त हो। तुम काम तो देवदत्त वाला कर रहे हो, कोई बुद्ध वाला काम तो कर नहीं रहे। वो बुद्ध जो अपनी बुआ के लड़के को इसलिए नहीं माफ़ करता क्योंकि उसने संग तोड़ा है, संघात किया है। वो बुद्ध जिसने अपने दो शिष्य भेजे कि जाओ उन 500 को लेके आओ, इकट्ठा करना है। वो बुद्ध जिसने मृत्यु को मना कर दिया, मार को मना कर दिया कि अभी नहीं मरूंगा, अभी मेरा संघ कमज़ोर है, अभी मैं संघ को और मजबूत करना है। वो बुद्ध जिसने संघ में चीवर नहीं लिया अपनी माता से, क्योंकि संघ के नियमों का पालन था कि चीवर जाएगा तो संघ दान होगा, संघ को जाएगा, नहीं ले दे सकता। वो बुद्ध जिसने संघ के लिए अपने पिता से और अपने उनसे सबसे बता दिया कि मैं अब ऐसा हूँ और अब मैं संघ की प्रॉपर्टी हूँ और मैं संघी हूँ। तो क्या सीखा बुद्ध से? सीख के तो आए आप देवदत्त से और पढ़ा रहे हो आप बुद्ध को। तो जितने भिक्खु हैं, चाहे कुछ नहीं चीवर पहन लें, चाहे कितनी वो बातें कर लें, चाहे कुछ भी कर लें, पर काम देवदत्त वाला चल रहा है। सारे देवदत्त हैं। और ओपन चैलेंज है इस बात के लिए कि अगर देवदत्त का वाला काम नहीं कर रहे हो तो अलग अलग क्यों कर रहे हो? सिर्फ एक सवाल है कि जब बुद्ध ने संघ नहीं तोड़ने दिया तो आप क्यों अलग अलग संघों में हो? ये अलग अलग संघ तोड़ने की परंपरा कहाँ से लेके आए? क्यों बनाए अलग अलग संघ? कोई जवाब दे इस बात का। फिर और नीचे आ जाओ। हमारे सामाजिक संगठन, हमारे सामाजिक संगठन सारे के सारे संघाती, क्योंकि वो संघ तो है नहीं। एक ही काम करते हो, एक ही महापुरुष है, एक ही आइडियोलॉजी है, एक ही विचार है, एक ही समस्या है और एक ही दुश्मन है, और आप सारे अलग अलग हो, तो काम किसका कर रहे हो भाई? देवदत्त का या बुद्ध का? संघ का काम कर रहे हो या संघात का काम कर रहे हो? पूछ लो कहीं भी, किसी से भी आप चर्चा कर लो कि जब सब चीज़ एक है, सारी बात एक है, तो फिर अलग अलग क्यों? यही बात अगर आप थोड़ा चिंतन मनन करोगे तो आपको समझ में आएगा कि जो लोग ये कहते हैं कि हम सारे के सारे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो दरअसल सब देवदत्त का काम कर रहे हैं। काम तो अच्छा है पर देवदत्त का काम कर रहे हैं, क्योंकि देवदत्त को भी अपना काम अच्छा लगता था, उसको भी लगता था कि संघ तोड़ने का काम अच्छा है। अगर उसको अपना काम अच्छा ना लगता तो क्यों करता वो काम? उसको तो उसमें मज़ा आ रहा था, उसे तो उसका मालिक बनना था, वो तो भिक्खु संघ पे अपनी चलाना चाहता था, इसलिए चालें चल रहा था। इसलिए उसने जो मगध का राजा था अजातशत्रु, उसके हाथ से उसके बाप को मर मरवा दिया। जो बिंबिसार उसका बाप था, सिर्फ राज लेने के लिए और अजातशत्रु को, क्योंकि बिंबिसार बुद्ध का प्रशंसक था, अनुयायी था और बुद्ध से पूछ के सारे काम करता था। और बुद्ध तो एक ही बात कहते थे कि आपने पाप कर्म नहीं करना है, पर अजातशत्रु को बुरा लगता था। इसलिए उसने अपनी इद्दी बल से, अपने मोटिवेशनल पावर से उसको भड़काकर या मोटिवेट कर कर या समझाकर और अपने ही बाप की हत्या करा दी। उस बाप की हत्या का आरोप जो उसमें बाद में जो जलन होती थी, द्वेष होता था उसके मन में, जिससे वो पश्चाताप की आग में जलता था, उससे भी बुद्ध ने ही मुक्त किया उसको, अजातशत्रु को बाद में।
तो हमारे जितने संगठन हैं वो सारे के सारे वही काम कर रहे हैं जो अजातशत्रु ने किया, और कोई काम नहीं कर रहा। सारे के सारे तोड़ने फोड़ने में लगे हुए हैं और अपने बाप की हत्या करने में लगे पड़े हैं। कौन सा बाप हमारा? डॉक्टर Ambedkar. कौन सा बाप हमारा? ज्योतिबा फूले। कौन सा बाप हमारा? बुद्ध। कौन सा बाप हमारा? सम्राट ashok. वो सम्राट ashok जिसने पूरे सोलह जनपदों को जोड़ के महाभारत बना दिया, उसके उनतीस लाख टुकड़े करके बैठे हुए हैं। कोई कहने सुनने वाला नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं है। और नीचे आओ, हमारे लड़के दल बल पैंथी पार्टर सेना सिपाही, क्या क्या आर्मी वार्मी पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, सारे अलग अलग हैं। वो कहते हैं कि हम करेंगे, सबको इकट्ठा करेंगे। अरे भाई, जब तुम खुद अलग अलग हो तो तुम किसको इकट्ठा करोगे? तुम अभी तुम्हारी मान्यता नहीं, तुम्हारे खुद के इतने टुकड़े हैं, तुम्हारा कहीं कोई सिस्टम नहीं है। पर वो देवदत्त हैं, उनको पता नहीं, बल्कि वो तो देवदत्त से भी ज़्यादा गए गुजरे हैं। उनको ये नहीं पता कि दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं चल रहा है, पर सब अपने ही संघ के टुकड़े करने में लगे पड़े हैं। कोई जाति के नाम से गर्व करता है, कोई सेना बना के करता है, कोई आर्मी बना के करता है, कोई पैंथर बना रहा है, कोई पार्टी बना रहा है, कोई नवयुवक सेना बना रहा है, कोई सम्यक दल बना रहा है, कोई समता सैनिक दल बना रहा है। पचास टुकड़े कर रखे अपनी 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 सेना के, अपने संघ के। कोई कहने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं, सारे देवदत्त हैं। और नीचे आओ, और नीचे आओगे तो देखोगे कि ये जो सरकारी कर्मचारी हैं इनका तो बेड़ा ही गर्क है। सारे सरकारी कर्मचारियों को एक कारण से नौ नौकरी मिली है, इनमें कोई खास खास बात नहीं है, सबको आरक्षण के तहत मिली और इनका सबका बाप, इनका सबका जनक, इनका सबका दादा एक डॉक्टर Ambedkar, एक आइडियल, एक व्यक्ति। डॉक्टर Ambedkar से पहले कोई चपरासी भी नहीं था, कोई कहीं बेगारी वेगारी करता हो तो करता हो, उससे पहले कोई पढ़ा हुआ नहीं, कोई पढ़ा लिखा नहीं, उससे पहले कहीं कोई जानकारी नहीं। सबका मालिक डॉक्टर Ambedkar, सबका देने वाले डॉक्टर Ambedkar, सबके पितामह है डॉक्टर Ambedkar, और पितामह की बात नहीं मानते। जब सारे सारे कर्मचारी हो और सरकारी कर्मचारी हो तो तुम्हारा जो वर्ग है वो सरकारी कर्मचारी का है, तो तुम अलग-अलग क्यों एसोसिएशन बनाते हो, अलग-अलग क्यों संघ और परिसंघ और महासंघ बनाते हो, अलग-अलग क्यों रहते हो, क्यों अलग-अलग टुकड़े करते हो? तुम क्या करते हो? अपने ही सरकारी कर्मचारियों के संघ के टुकड़े करते हो, अपने ही सरकारी कर्मचारियों के सभी लोगों को अलग-अलग भड़काते हो, लड़ाते हो। किसका काम कर रहे हो? देवदत्त का। तो सारे देवदत्त हैं, एक भी नहीं है उसके अंदर बुद्ध, एक भी नहीं है जो ये कहता हो कि सबको इकट्ठा होना चाहिए। अगर ये सारे कर-, सारे सरकारी कर्मचारी एक साथ काम करते होते और डॉक्टर Ambedkar की बात मानते और ये सारे के सारे बुद्ध की तरह एक संघ में रहते तो सरकारी नौकरी नहीं जाती, कोई डिपार्टमेंट भी नहीं बिकता। ये अकेले ही बहुत थे पूरे डिपार्टमेंट को रोकने के लिए, पर ये इतने टुकड़ों में टूटे हुए हैं कि जिसका डिपार्टमेंट बिकता है दूसरा ताली बजाता है, चल तेरा बिक गया अच्छा हुआ, फिर उसका बिक जाता है, कह रहा मेरा बिक गया अच्छा हुआ। फिर ये कहते हैं अरे हम तो रिटायर हो गए, जो हुआ भाड़ में जाओ, हमारे तो बच्चे बच्चे सेट हो गए। अपना काम तो फिट कर लिया, पर जो गाँव के अंदर हजारों युवक और युवतियाँ पढ़े लिखे बेरोजगार बैठे हुए हैं, उनके लिए क्या अपना काम करके बैठे हुए हैं। ये सारे देवदत्त हैं, इन्हें सिर्फ अपना काम करना है, बाकी जा भाड़ में क्या ले, क्या लेन देना। वैसे ही जितने भी दल हैं और जितने भी सारी चीज़ हैं वो सब अलग अलग काम करते हैं और ये सब देवदत्त हैं, कोई नहीं करता। ये सब संघातक हैं, सब संघ से घात करते हैं। और मज़ेदार बात यह है कि इनको सबको लगता है कि ये सारे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हम भी कहते हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हमारे जो लोग हैं वो कई बार कहते हैं यार ये कुछ ना कुछ तो कर ही रहा है, अच्छा काम कर रहा है। कोई नहीं कह सकता कि ये काम को ख़राब कर रहे हैं, क्योंकि बाबा साहब का नाम लेते हैं, जय भीम बोलते हैं, जयकारा बोलते हैं, महापुरुषों का बोलते हैं, पर कोई आदमी इस बात का जवाब नहीं जवाब भी नहीं देता कि जब ये काम अच्छा कर रहे हैं तो बाबा साहब Ambedkar से काम आगे बढ़ना चाहिए था, उनके लाए हुए अधिकार और ज़्यादा मिलने चाहिए थे और उनके जो अधिकार हैं वो सारे बचने चाहिए थे। फिर ये बिल्ली जैसी आंखें घुमाते हैं इधर उधर, ये प्रश्न पूछ लो इनसे तो इनकी आंखें घूमती हैं, फिर ये बहानेबाजी करते हैं। और एक तो मुझे ऐसा मिला जो ये कह रहा था नहीं कुछ अधिकार गए हैं और कुछ अधिकार आए हैं। तो मैंने कहा भाई तू ये बता दे कौन से आए हैं, चल गए वाले तो हमें पता है। फिर चुप हो गया। मतलब अपनी बात को सही करने के लिए ये भी स्वीकार कर लेते हैं कि अधिकार आए हैं, कौन से अधिकार आए हैं ये नहीं पता। फिर हम उनसे पूछते हैं कि अगर इतना ही है सारी बातें तो फिर रो क्यों रहे हो? अगर अधिकार आते ही आए आ रहे हैं और बढ़ रहे हैं फिर क्या चिंता है, फिर तो छोड़ो, फिर क्या रोना, फिर क्यों दहाड़ना, फिर क्यों ये काम करना, उस पर चुप हो जाते हैं। तो आज के समय सारे सारे इस तरह के देवदत्त हैं। पर अगर आप लास्ट में अगर अपने समण संघ में जाओगे, जो अब हम यहाँ काम कर रहे हैं पुराने समण संघ से लेकर अब तक, तो यहाँ भी वही बात है कि संघ के जो नियम हैं, संघादिशेष हैं, अभी बनने के प्रोसेस में है। अभी हमको एक समस्या आ रही है, वो समस्या ये आ रही है कि हमारे लोगों को जो आदत है वो संगठनों की है और हम जो काम कर रहे हैं वो संघ का कर रहे हैं, तो समझ में नहीं आता। उनको लगता है अरे ये क्या बाबा आ गया, कहाँ मज़े से हमने संगठन की आदत थी और संगठन का काम करते थे, चंदा लेना, पद, पोस्ट, मंच, माला और पंजीकरण कराना, मालिक का हक बनना, अपनी चलानी, प्रधान बनना, ये करना वो करना, दुनिया भर की बातें। और कहाँ ये संघ में बोलते हैं ना चंदा ना पद ना पोस्ट ना मंच ना माला ना पंजीकरण, यहाँ संघ का आदेश रहेगा, संघात को सजा मिलेगी और ये नियम कभी बदले जाएंगे और केवल श्रमण के लिए और जाति अभ्यास होगा नहीं। ये सारी चीज़ें उनको बड़ी अजीब सी लगती हैं। पर ये तो थोड़े से नियम हैं, इनके तो बहुत बड़े बड़े नियम अभी और भी आने वाले हैं जो धीरे धीरे बन रहे हैं, चल रहे हैं। जैसे समस्या आती है वैसे नियम बन जाता है। तो शुरू में जो लोग आए उन्होंने अनजाने में संघात किया।
उनमें सारी आदतें संगठन की थी। उनको लगता था कि यहाँ कोई व्यक्ति है, क्योंकि जब कोई व्यक्ति संघात करता है तो दो तरह संघात करता है। एक तो संघादि शेष नहीं मानता और एक जो संघी है उसको संघी नहीं मानता, क्योंकि संघादि शेष के अंदर सारे नियम हैं और एक नियम ये भी है कि यहाँ जो व्यक्ति पहले काम करेगा उसका डेट और टाइम लिख जाएगा कि इस दिन इसने काम शुरू किया है, तो अपने काम के आधार पे जो उसका डेट और टाइम होता है उसके बाद जो व्यक्ति आता है वो काम और डेट के आधार पे उससे जूनियर होता है। सिर्फ कोई अधिकार में नहीं होता, अधिकार तो सबके बराबर हैं, वो अपना एजेंडा लगाए, बहस करे, तर्क करे, कुछ भी करे, पर एक सीनियरिटी है, सीनियरिटी के आधार पर ये पुराना नियम है जो भिक्खु संघ ने बनाया, हमने नहीं बनाया, और पहले भी चलता था। आज भी पंचायतों के अंदर जो बुजुर्ग लोग होते हैं, जो पंचायतें पहले से चलाते आ रहे हैं, उन्हीं को पंच बनाते हैं, किसी नए को नहीं बनाते। कहते नहीं ये देखे वाले लोग हैं, सीनियर लोग हैं, इनको पंचायत बना, वही सिस्टम है। तो सीनियरिटी का सिस्टम चलता है, पर काम के आधार पे। कोई सौ साल का बूढ़ा है और वो कुछ काम वाम जानता नहीं और पहले दिन ही किसी पंचायत में आ जाए, उसको कोई नहीं पंच बनाएगा। पंच उसी को बनाएंगे जो रेगुलर हैं और जो काम कर रहे हैं और जो लगातार पंचायत के लिए काम करते हैं, लोगों के लिए काम करते हैं। तो यहाँ भी वही नियम है, नेचुरल नियम है। तो वो संघी को सीनियरिटी नहीं मानता। फिर क्या करते हैं, जो संगठन से आए हुए लोग हैं उनको लगता है कि हमने अपने संगठन में बहुत काम किया, हमारा बड़ा नाम था, हम तो यूट्यूब पे ऐसा भाषण दे देते थे, फलानी जगह ऐसे भाषण देते थे। एक व्यक्ति मिला जो उसने मेरे को दस नेताओं के नाम बता दिए, ये नेता मेरे घर आया, ये न, ये मेरे घर। फिर कहा भैया ऐसा फ़ायदा क्या है, नेता तेरे घर आए बहुत अच्छी बात है, उससे हमें क्या मिला, उससे संघ को क्या मिला, उससे क्या फ़ायदा हुआ, तुझे हुआ होगा पर संघ को तो कुछ हुआ नहीं, तो तेरे नेता का हम क्या करें। तो कहते जी नेता हमारे घर आए तुम हमारी बात को मानो और हमें इज्जत दो, उसी बात की इज्जत दो कि नेता हमारे घर आए। भाई संघ तो इज्जत एक ही चीज़ को देता है कि संघ में आपने सेवा कितनी दी है, यहाँ और किसी चीज़ की इज्जत नहीं है। यहाँ तो कम कम आधारित यहाँ संघ चलता है, पहले से चलते आ रहे हैं, काम करो संघ आपको अपने आप मान्यता देता है, काम नहीं करोगे आपकी मान्यता अपने आप खत्म हो जाती है। यहाँ कोई रजिस्ट्रेशन तो है नहीं संघ का। तो संघ के जितने भी आदेश हैं उनमें यह भी आदेश आता है कि आपको संघ को सीनियरिटी के हिसाब से वैल्यू करना पड़ेगा। बहुत सारे आदेश और भी आते हैं जो पारित होते हैं। तो जो कुछ लोग आए उन्होंने गलतियां की, पर गलतियां की तो संघ ने ये जाना और माना और समझा कि इनसे जो गलतियां हुई हैं वो संगठन के कारण हुई हैं। यहाँ तर्क हुए, बहस हुए, दो आदमियों को छोटे से संघात के आरोप में एक साल के लिए छुट्टी पे भेज दिया गया। भाई इतना ही आरोप हुआ कि भाई उनको भेज दिया गया जितना उन्हें प्रहार किया। पर क्या हुआ कि बाकी जो लोग थे जो संघ को नहीं समझ पाए थे, उनको लगा भाई ये क्या है, क्योंकि आज तक संगठनों के अंदर संघात ही नहीं होता, क्योंकि वो संघ ही नहीं है और वहाँ उनके पास में संगठन घात की कोई प्रणाली नहीं है।
वहाँ डिक्टेटरशिप चलती है, वहाँ व्यक्ति को समन सलाम करना पड़ता है, व्यक्ति को नमन करना पड़ता है, व्यक्ति की चापलूसी करनी पड़ती है, व्यक्ति को प्रधान और व्यक्ति की वाहवाह करनी पड़ती है। आपको अगर वहाँ से कुछ प्राप्त करना संगठन से तो एक ही मंत्र है कि आप व्यक्ति के विरुद्ध मत बोलो, आप सिर्फ व्यक्ति की चमचागिरी करते रहो, व्यक्ति की हाँ में हाँ करते रहो, व्यक्ति को सर्वोपरि, संगठन वंगठन गया भाड़ में। तो जैसी वैकेंसी खाली होगी या आपके लिए खाली करा दी जाएगी तो वो आपको मिल जाएगी। तो चापलूसी और चमचागिरी संगठन में कुछ प्राप्त करने का पहला और अंतिम उपाय है। इसके अलावा आप कितनी मेहनत कर लो, आप संगठन में कोई भी काम कर लो, अगर आप ज़्यादा मेहनत करोगे तो भी निकाल दिए जाओगे, आप अगर उनसे हिसाब किताब मांगोगे तो भी निकाल दिए जाओगे। आज आप अगर बहुत तेज़ तर्रार दिमाग के हो और लोग संगठन को बहुत आगे बढ़ाना चाहते हो तो भी निकाल दिए जाओगे। अगर आप मूर्ख हो और गधे हो तो फिर आपके लिए वहाँ उच्च स्थान है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति चाहिए जो संगठन का मालिक होता है। इसलिए उनतीस लाख संगठन हमारे हैं और उनके अंदर संघ की कोई जानकारी या कोई प्रथा नहीं है। तो यहाँ जो लोग गए उनसे ये कहा गया, अरे भाई ठीक है, समझ में आ गया कि आपसे गलती हुई है, संघ तो अपने नियम से नहीं हिलता, पर संघ आपको माफ़ कर सकता है। सारा संघ बैठता है, एक तारीख को फिर बैठेगा, पर आप संघ के सामने आओ तो सही, अपनी बात कहो तो सही। भाई माफ़ीनामा लेके संघ तो आपके घर नहीं जाएगा। आप अपनी बात बताओ, ये कहो कि ये बात कैसे हुई कैसे नहीं हुई। आप यही स्वीकार करो कि ये आपसे गलती अनजाने में हो गई, क्योंकि ऐसी प्रैक्टिस है, वही प्रैक्टिस यहाँ देखी। पर अगर आप में इतना ज़्यादा अहम और वहम है कि आप संघ के सामने प्रेजेंट भी नहीं होना चाहते, तो इसका मतलब आप संघ को वैल्यू नहीं कर रहे, आप संघ को मान्यता नहीं कर रहे, तो संघ आपकी मान्यता क्यों करेगा? जब आप संघ को नहीं मानते तो संघ क्यों मानेगा आपको? तो कंडीशन ये है कि आपको संघादिशेष मानने पड़ेंगे और संघ को मानना पड़ेगा, और संघ को मानने आप आए नहीं तो कुछ लोग चले गए, उनका ईगो अहम। और हम समझ रहे हैं कि उनका जो ईगो अहम है वो क्यों है, क्योंकि उनकी प्रैक्टिस है तीस साल से चालीस साल से वो उसी में जीत जीते हैं। उनको वही पगड़ी टोपी मंच माला और वो बाओ जी आओ जी प्रधान जी नेताजी नंबरदार जी उसका लगा हुआ है। यहाँ तो कुछ है नहीं, यहाँ तो या तो सर बोलते हैं या बहन जी बोलते हैं। बल्कि कई लोगों को तो छोटे आदमी को सर कहने में दिक्कत आई, कई तो इसलिए चले गए कि जी हम संघ में सबको सर नहीं कहेंगे। हम क्यों कहें सर, हमें पूरी दुनिया सर सर कहती है, हम इतने बड़े अधिकारी हैं, हम सर कहेंगे। वो इसलिए भी नहीं झेल पाए, बहुत सारे लोग संघ के नियम नहीं झेल पाए। फिर कुछ लोग घूम के वापस आ भी रहे हैं। तो संघाती की जो वापसी है वो किसी संघ में नहीं होती, और ये बुद्ध का सिद्धांत है, ये सिद्धांत पुराना सिद्धांत है, और बुद्ध से भी पहले ये नेचर का सिद्धांत है। नेचर का सिद्धांत है कि अगर जानवरों के ग्रुप में, जो जानवर का ग्रुप होता है, उस जानवर के ग्रुप में अगर कोई जानवर किसी दूसरे जानवर को जो ग्रुप में रहते हैं, समूह में रहते हैं, संघ में रहते हैं, मारते या उस पर घुर्राए, तो समूह के बाकी जानवर उस पर चढ़ बैठते हैं और जंगल का कानून है कि ख़त्म करके ही मानते हैं। ये नियम है, ये नियम है कि आप अपने समुदाय के आदमी पे हमला नहीं कर सकते। आप अगर अपने समुदाय, अपने संघ के आदमी पे या अपने जानवर पे हमला करोगे तो संघ छोड़ेगा नहीं आपको। ये प्राकृतिक नियम है, क्योंकि अगर ये नियम नहीं माना, प्राकृतिक नियम नहीं माना, तो वो संघ और समुदाय खत्म हो जाएगा, चाहे वो बंदरों का है, चाहे भालुओं का है, चाहे वो हिरन का है, चाहे वो मनुष्य का है, चाहे किसी का भी है। इसलिए उस व्यक्ति को, उस संघी को ख़त्म करना लाजमी है जो संघ के विरुद्ध है, जो संघ का घात कर रहा है, जो संघ में फूट डाल रहा है, जो संघ में ग्रुपबाजी कर रहा है, जो संघ के अंदर लोगों को फ़ोन करके भड़काता है, जो संघ की बात को नहीं मानता, जो संघ में हाँ कर देता है पर पीछे से बुराई करता है, जो संघियों के प्रति लोगों को भड़काता है, जो यहाँ बार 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 ये कहता है कि ये चीज़ ठीक नहीं है, क्योंकि संघ ने किसी का रास्ता बंद नहीं किया हुआ है। अगर तानाशाह हो और रास्ता बंद हो तो, तो ये चीज़ें पैदा होती हैं, ये तो नेचुरल है। पर जब संघ के अंदर अपनी बात पूरी कहने का और अपनी बात को सिद्ध करने का और अपनी बात को तर्क वितर्क दे के मानने का अगर नियम है और आप उसको नहीं मानते हो तो संघादिशेष को नहीं मानते, और अलग से कोई आप अपनी धारा बहाते हो तो आप संघ को तोड़ने का काम शुरू कर देते हो। इसकी सजाएं होती हैं, जैसे ये पूर्व होता है, पाचित्य है या तो प्रायश्चित करें या सेखिए, सिखाएं या छोटा दंड दें या बड़ा दंड दें, जैसा जैसा संघ तय करे और जितना जितना बड़ा आरोप हो और जितना बड़ा घात हो उसके हिसाब से। तो यहाँ जितने भी संघी हैं समण संघ में, क्योंकि अभी ये बन रहा है, डेवलप हो रहा है, सारे काम करना आप जो आपके जीवन में करने हैं, पर संघादि शेष का उल्लंघन मत करना। संघादि शेष का उल्लंघन करना संघ पे घात माना जाता है। आप कुछ भी करो, आपको कोई भी प्रस्ताव रखने का अधिकार है, कोई भी बात करने का अधिकार है। आपको इमरजेंसी है तो नेटवर्किंग कमेटी बनी हुई है, नेटवर्किंग कमेटी 24 घंटे सुनवाई करती है। आप नेटवर्किंग कमेटी में अपना प्रस्ताव रखो, नेटवर्किंग नहीं मानती हाउस में रखो, ग्रीवेंस कमेटी है उसमें रखो। आप चाहो तो इमरजेंसी कॉल के लिए कॉल भी कर सकते हो हाउस को कि ये मेरी इमरजेंसी है, कॉल अगर हाउस को लगेगा कि इस संघी का ये इमरजेंसी मैटर है और ये सुनना चाहिए तो रात के 12 बजे भी हाउस बैठेगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर इतना वजनदार एजेंडा होना चाहिए, प्रस्ताव होना चाहिए कि हाउस को बैठना पड़े और कमेटियां उसको सॉल्व ना कर सकें। ये नियम सारे संघों में होता है, पर फिर भी जब लोग संघात करते हैं तो उसके छोटे-छोटे कारण हैं, बुद्ध ने स्पष्ट बताए हैं। वो हैं उनका राग, द्वेष और मोह मूर्ता, यानी कि उन वो अभी अपनी प्रसिद्धि से, अपनी प्रशंसा से, अपने व्यक्ति व्यक्तिवादी बात से, संगठनों के प्रभाव से या वमन के प्रभाव से या कोई बुराई से, शराब से या व्यभिचार से या panchseela जो तोड़ा है उससे बाहर नहीं निकल पाए, उस पर जीत नहीं पाए हैं।
या द्वेष है उन्हें। द्वेष होता है कि अरे ये व्यक्ति क्यों है आगे, ये महिला क्यों आगे, ये ऐसा क्यों है, वो ऐसा क्यों है, या मैं पहले ऐसा था या मैं बाद में, कोई द्वेष कहीं होगा। और या तीसरा कारण यह है कि उस व्यक्ति को पता ही नहीं कि वो क्या कर रहा है, उसको बोलते हैं मोहमूर्ता। ऐसा व्यक्ति और ऐसे किस प्रकार के व्यक्तियों को बुद्ध ने संघ के अंदर निषेध किया हुआ था। वो किस प्रकार के व्यक्ति मैं किस दिन बता दूंगा, नहीं तो विनय पीठक पढ़ लेना। उनको पातिमोक्ष में और उपोसथ में नहीं बैठना अलाउ करते थे, क्योंकि उनका संघ के प्रति कोई लेना देना नहीं होता है, इसलिए उनको नहीं अलाउ करते थे। तो ऐसा व्यक्ति कोई आ जाए और यहाँ आके मान लो नेटवर्किंग में चला जाए, आके वो कहीं चला जाए, तो वो तोड़ फोड़ ही करेगा। अभी एक घटना घटी है, एक व्यक्ति जो कुछ समय पहले आया था, हमारे एक संगी को लगा कि ये बहुत बढ़िया आदमी है, buddhist आदमी है, इसको रख लेना चाहिए, वो नेटवर्किंग में जंप करा दिया। पर वो बालक बुद्धि है, बाल बुद्धि है, उसको लगता है कि वो बहुत कुछ जानता है, पर संघ तो इतना बड़ा है, इतना गहरा सब्जेक्ट है, दो साल में हम नहीं समझ पाए कि संघ कितना है। हर बार जब भी पढ़ते हैं, जब भी समझते हैं, कोई ना कोई नई नई बात हाथ लग जाती है, हमें नहीं पता चलता है, वो व्यक्ति दो दिन में कैसे समझेगा। तो इसका भी ध्यान रखना चाहिए कि कोई अगर बाल बुद्धि है, कोई मूढ़ है, कोई मोह मूर्ता में है, तो उसको एक साथ किसी बड़ी कमेटी के अंदर जंप नहीं करना चाहिए, फिर बाद में निकालने में दिक्कत होती है और तर्क वितर्क में संघ का नुकसान होता है। तो इसलिए यहाँ जो ये नौवां आदेश है कि संघादिशेष यानी संघात, संघातक की वापसी कभी भी संघ में नहीं होती, ये अजर अमर नियम है, ये प्राकृतिक नियम है, जानवरों से आया है, सर्टिफाइड है, तय है, इसको छेड़ा नहीं जा सकता, इसको बदला नहीं जा सकता, ये हमेशा रहेगा। अगर आप संघ का काम करते हैं तो संघात और उसकी सज़ा के लिए भी तैयार रहें। बुद्ध जैसे व्यक्ति जो करुणा के सागर थे, वो भी संघघात के संघादिशेष को उतना ही पालन करते थे जितना पूरा संघ करता था। मेरे इस वक्तव्य से जो मैंने कहा है, अगर किसी को कोई आहत हुआ हो, किसी को कोई दुख हुआ हो, तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। जय भीम, नमो बुद्धाय।